जय हिंद दोस्तों, welcome to Vijaypath Defence Education Palampur. आज हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम के लिए जनरल साइंस की आज हमारी क्लास 6 रहेगी, जिसमें डेली के टॉप 10 क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे। हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपके लिए क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो एक दो दिनों से आपके पास वीडियो जो है वो डेली नहीं पहुंची है और आज से फिर से हमने ये सीरीज स्टार्ट कर दी है। सो क्लास 6 आज हमारी रहेगी। ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो साइंस के पूछे जाते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सीरीज है। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, ताप उपक्रम कैसा होता है? जो हीटिंग होती है, हीटिंग में क्या चीज़ होती है? धनात्मक का मतलब पॉजिटिव जो है वो उसमें चीज़ें निकलती हैं, नेगेटिव चीज़ें निकलती हैं, न्यूट्रल होता है या फिर इनमें से कोई भी नहीं होता है। तो जब भी हीटिंग होती है तो उस टाइम पे धनात्मक का जो है वो ह्रास होता है, मतलब कि उसकी रिलीजन होती है, उसकी कमी हो जाती है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो है वो मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ और काफ़ी डिफरेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं। उस तरीके से मैं क्वेश्चन आज आपके सामने लेके आया हूँ और आपको ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी अलग लगेंगे क्योंकि बुक्स में आपको इस टाइप के क्वेश्चन जो बड़े यूनिक से देखने को मिलते हैं। हमारा क्वेश्चन है, किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा की कितनी मात्रा आवश्यक होती है? SSC में आपके इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, HPSSC, और आपका हिमाचल पुलिस का एग्ज़ाम जो है वो भी शायद HPSSC ही अब कंडक्ट करवाने जा रहा है। सो मनुष्य के लिए जो है वो स्वच्छ हवा की जो है वो कितनी मात्रा ज़रूरी है ये आपको बतानी है। 1000 cubic feet of air every 20 minute या 20 सेकेंड या 10 मिनट या फिर 10 सेकेंड, ये आपको यहाँ पे बताना है। सो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन नंबर डी। एक मनुष्य को जो है वो 1000 cube feet of air every 10 second जो है वो उसको चाहिए ही चाहिए। इसके लिए ऑप्शन डी जो है वो हमारा इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, जो हम रेफ्रिजरेटर में कुछ भी चीज़ें रखते हैं तो उनका मेन पर्पस क्या है कि रेफ्रिजरेटर खरीदा जाए, उसमें चीज़ें जो हैं वो रखी जाएं, तो उसमें ऐसी क्या चीज़ होती है? कीटाणु मर जाते हैं, मतलब जो जर्म्स होते हैं उसमें वो उनकी डेथ हो जाती है, या फिर उनका ग्रो रेट जो है वो कम हो जाता है, या उनकी एफिशिएंसी कम हो जाती है, मतलब कार्य क्षमता रुक जाती है, या फिर उनका जो है वो प्लाज्मा बन जाता है। तो ये आपको यहाँ पे बताना है क्योंकि जब भी हम किसी चीज़ को फ्रिज में रखते हैं तो वो 2 या 3 दिन तक जो है वो उस चीज़ को संभाल के रख सकती है। जैसे मैं बात करूं कि ऑयली वाली चीज़ जो है, आपको ये पता होगा कि जैसे कुरकुरे या लेज के पैकेट आते हैं उसमें तो हम नाइट्रोजन गैस भर के उसको कुछ टाइम के लिए प्रिजर्व रख सकते हैं, जैसे 3 महीने 4 महीने नॉर्मल इतने टाइम तक नाइट्रोजन से जो है वो उनकी लाइफ जो है वो बढ़ जाती है। लेकिन अगर ऑयल से तली हुई कोई चीज़ है, अगर आपने उसको घर में रखा है तो वो ख़राब हो जाएगी 1 या 2 दिन में ही। लेकिन जब आप उसको फ्रिज में रखते हैं तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम तक वो चलेगी। तो उसका मतलब है कि जो उसमें जर्म्स होते हैं उनकी ग्रोथ नहीं हो पाती है, उनकी जो वृद्धि दर है वो रुक जाती है, उनकी कार्य क्षमता जो है उसके ऊपर इफेक्ट पड़ जाता है। क्योंकि अगर वो ग्रो नहीं करेंगे, मतलब उनकी संख्या नहीं बढ़ेगी, तो उनको वो उस चीज़ को जल्दी से वो ख़राब नहीं कर सकते। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, उनका ग्रो रेट जो है वो कम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एशिया की सबसे विशालतम, ये सबसे लार्जेस्ट पर्वतीय दूरबीन कहाँ पर स्थित है? तो ये आपको बताना है कौन सी लोकेशन है जहाँ पे ये स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है आपका Kavalur, option C right answer है। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं कि कबालूर कहाँ पे स्थित है, इसका क्या राइट आंसर हो सकता है कि कबालूर कहाँ पे स्थित है, इसकी मेन लोकेशन क्या रहेगी, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, वाहन चालन हेतु पीछे देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? जो रियर व्यू है, मतलब पीछे देखने के लिए जो ड्राइवर के साथ में एक मिरर लगाया जाता है वो किस चीज़ का बना होता है? सिंपल होता है, ऑर्डिनरी, कनकेव, कन्वेक्स या फिर इन्वर्टेड। ये आपसे यहाँ पे पूछा है, काफ़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है उत्तल दर्पण या फिर आप बोल सकते हैं कन्वेक्स मिरर। तो इसका रीज़न ये है कि ये छोटे से एरिया में ज़्यादा लार्ज एरिया को कवर करता है, ज़्यादा चीज़ों को ये शो कर सकता है, इसलिए कन्वेक्स मिरर का यूज़ गाड़ियों में किया जाता है पीछे देखने के लिए। और मैं बात करूं कनकेव की, तो कनकेव का जो है वो ENT doctor जो होते हैं हमारे, ENT doctor जो हैं वो हमारा कनकेव मिरर का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पनडुब्बियाँ पानी में चलती हैं, उनके इंजनों में किस ईंधन का प्रयोग किया जाता है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन कि जो सबमरीन है वो तो पानी में चलती है और आपको पता है कि अगर हम बस, गाड़ी या फिर स्कूटी या स्कूटर जो भी है, बाइक है, अगर उनको हम पानी में चलाएंगे तो उनके इंजन के ऊपर जो है वो इफेक्ट पड़ जाता है। लेकिन जो हमारी सबमरीन्स हैं जो कि इंडियन कोस्ट गार्ड और इंडियन नेवी जो है वो यूज़ करती है, तो जब उनको पानी में चलाती है तो उनके इंजन क्यों ख़राब नहीं होते, मतलब उसमें कौन सा ईंधन जो है वो उपयोग किया जाता है ताकि उनकी जो लाइफ है वो भी ज़्यादा हो सके। तो आपको यहाँ पे बताना है, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका सबसे यूनिक है स्टीम, भाप से जो है वो चलाई जाती हैं, भाप इंजन हम बोलते हैं इनको। काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, होलोग्राम किसे कहा जाता है? तो होलोग्राम क्या है ये आपको बताना है। ये आपसे एक डेफिनेशन टाइप जो है वो पूछी गई है। तो होलोग्राम मैं आपको बता देता हूँ, ये 3 डायमेंशनल हमारी फोटोग्राफी होती है जिसको हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो फोटोग्राफी रिकॉर्ड के लिए 3 डायमेंशनल हमारी इमेज है जिसको हम यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा रंग सम्मिश्रण दिन और रात के समय सर्वाधिक सुविधाजनक होता है? मतलब ऐसा कौन सा कलर कॉम्बिनेशन है जो दिन में और रात में सबसे अच्छा कन्वीनियंट कलर जो है वो माना जाता है? तो इसका जो बिल्कुल सही आंसर रहेगा वो है आपका लाल और हरा। तो लाल और हरे की कॉम्बिनेशन जो है वो दिन और रात में काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा द्रव सबसे अधिक घनी वाला है? मतलब यहाँ पे विस्कोसिटी आएगा आपका, सबसे अधिक डेंस कौन सा आपका यहाँ पे लिक्विड है ये आपको बताना है, जिसकी हाई विस्कोसिटी होगी, मिल्क, ऑयल, वाटर या फिर पेट्रोल, ये आपको यहाँ पे बताना है। तो हाई विस्कोसिटी का मतलब है, जैसे अगर मेरे पास एक गिलास में यहाँ पे पानी है जिसका H2O मैंने यहाँ पे लिखा, और मान लेते हैं कि एक गिलास में हमने क्या रखा है, हनी रखा है, शहद रखा है। तो अब क्या चीज़ होगी कि जब आप दोनों गिलासों को उल्टा कर देते हैं, मतलब पानी नीचे गिरेगा, हनी भी नीचे गिरेगा। अब जिसकी स्पीड सबसे ज़्यादा होगी उसकी विस्कोसिटी सबसे कम है। विस्कोसिटी को आप बोल सकते हैं गाढ़ापन। तो हनी जो है वो बिल्कुल धीरे धीरे नीचे गिरेगा, टिप बाय टिप, तो इसलिए उसकी विस्कोसिटी सबसे ज़्यादा है। वैसे ही इन चार ऑप्शन में से आपको बताना कि किसकी विस्कोसिटी सबसे ज़्यादा है, तो वो है आपका ऑप्शन ए, तेल या फिर ऑयल, इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला है, हाइड्रोलिक प्रेस में किसका उपयोग किया जाता है? फिजिक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो कौन सा ऐसा लॉ है जिसका हम यहाँ पे यूज करते हैं? पास्कल, बर्नौलीज, आर्किमिडीज या फिर बॉयल्स लॉ। तो यहाँ पे यूज किया जाता है पास्कल का लॉ। पास्कल का लॉ जो है वो डायरेक्ट प्रेशर के ऊपर जो है वो लागू किया जाता है। हाइड्रोलिक प्रेस या फिर हाइड्रोलिक ब्रेक की हम बात करें तो यहाँ पे जो है वो पास्कल लॉ का यूज किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये रहेंगे। जल्दी ही नई वीडियो के लिए भी हम आपसे मिलेंगे। टेलीग्राम के ऊपर आप हमें ज़रूर फॉलो करें, व्हाट्सएप के ऊपर आप फॉलो कर सकते हैं, या फिर अगर आपको पीडीएफ नोट्स या फिर स्टडी मटेरियल जो आपका हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपको हमारी वेबसाइट www.vijaypatheducation.com के ऊपर भी आपको मिल जाएगा। अगर आप यहाँ से प्रीवियस ईयर और साथ में मॉक टेस्ट पेपर खरीदना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर से Vijaypath Education ऐप जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से आप जो हैं अपने लिए हिमाचल पुलिस के जो मॉक पेपर हैं या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं वो आप वहां से मॉक लगा सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जल्दी ही मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।